नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि आरज़ू काज़मी जी पाकिस्तान से हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। तो आज जो मैं उनसे बात करने वाला हूं, जिस मुद्दे पर बात करने वाला हूं, वो बड़ा ही जबरदस्त मुद्दा होने वाला है। स्वागत है आरज़ू जी आपका।
Thank you so much कि आपने बुलाया, बहुत शुक्रिया।
आरज़ू जी, जावेद अख्तर साहब को तो वहां पाकिस्तान में भी सब जानते हैं, India में तो जानते ही जानते हैं और कोई छोटी मोटी हस्ती नहीं है, बहुत बड़ा नाम है। लेकिन मुझे लगता है कि पाकिस्तान में जाकर जो कुछ भी उन्होंने किया है उसके बाद से तो बड़ा बवाल मचा हुआ है। और इसकी शुरुआत सवाल की मैं करूंगा आपके ट्वीट से। आपने जो ट्वीट किया है उस ट्वीट के कई मतलब निकल रहे हैं। यहाँ पे ट्वीट किया है आपने कि इसको कहते हैं घुस के मारना। तो ये आपने जो एक तीर से दो निशाने लगाए हैं, इस पर तो मतलब क्या कहेंगे आप?
आ, सबसे पहले बहुत शुक्रिया लोग कि आपने आज बुलाया और आ, बिल्कुल ये ट्वीट मैंने लगाई है और इसका यही मतलब है जो समझ में आ रहा है सबको, क्योंकि देखे ना मेहमान आए थे वो हमारे यहाँ लाहौर में और हमने इतना खिलाया पिलाया, गाने शाने भी सुनाए उनको और आ, सभी लोग जो हैं वो जावेद अख्तर साहब को यहाँ पर जानते हैं। ऑफ कोर्स उनकी जो मूवीज रही हैं, जब वो फिल्में लिखा करते थे खासतौर पे शोले को लेकर, तो आ, सब लोग उनके यहाँ फैन हैं और गाने वाने भी बहुत अच्छे वो लिखा करते हैं। मगर लास्ट डेज यानी कि जिसे कहते हैं ना हमारे यहाँ खा पी के उसके बाद उन्होंने जो है वो आ, सच्ची बातें जो है बैठ के कर दी। उन्होंने जो है वो मुंबई अटैक्स का भी जिक्र किया, साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी हमने तो बहुत आर्टिस्ट पाकिस्तान के बुलाए हैं, लेकिन वहां से कभी उन्होंने लता जी का नाम लिया। मेरा ख्याल है कि आ, सबसे पहले तो ये कि जावेद अख्तर साहब को ये मालूम होना चाहिए था कि हमारे पास बजट नहीं होता कि हम लता जी को या India से किसी आर्टिस्ट को बुला सकें, क्योंकि जिस तरह की उनकी फीस होती होगी या जिस तरह की पेमेंट्स होती होंगी वो ऑफ कोर्स पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता। लेकिन आ, ये भी गलत है कि कभी कोशिश भी नहीं की गई। और साथ साथ उन्होंने मुंबई अटैक्स की बात की और उन्होंने कहा कि वो लोग आज भी जो है वो इधर ही कहीं घूम रहे हैं। तो ये बात तो अब सबको पता लग गई है और समझ भी आ गई है। तो इसलिए मैंने लिखा कि वो एक तो पाकिस्तान आए, बैठे, खाया पिया, फंक्शन अटेंड किया उन्होंने, फैज़ फेस्टिवल था लाहौर में वहां पर, और फिर जाते जाते उन्होंने जिसे कहते हैं ना कि दो कान के नीचे भी हमारे लगा दी कि जी ये हुआ है। तो उसके ऊपर आपने देखा होगा कि किसी ने नेगेटिव रिएक्ट नहीं किया था, कोई उस बात को ना भी नहीं कर पाया जब जावेद साहब ने ये बात की। आ, कहीं से जो मैंने जहां तक देखा जो ऑडियंस की आवाज आ रही थी या थी, तो वो उसको उस बात को अप्रिशिएट ही कर रहे थे और आ, उस बात को पसंद ही कर रहे थे कि उन्होंने जो सच बोला था। अब ये इस वजह से भी मुझे लगा कि वो आए और आके उन्होंने इसको, क्योंकि बार बार India की तरफ से कहा जाता है ना घुस के मारेंगे, तो मैंने कहा शायद इस ये तरीका है, वो जाहिर है कि यही एक तरीका हो सकता है कि आप किसी के मुंह पे बैठ के सच बोल दें, वो बहुत बड़ी बात होती है।
मतलब इस बार जो ये स्ट्राइक हुई तो ये ना आर्मी की सर्जिकल स्ट्राइक हुई, ना एयरफोर्स की एयर स्ट्राइक हुई, ना नेवी की स्ट्राइक हुई, इस बार शायर की स्ट्राइक हो गई। शायर ने जाके स्ट्राइक कर दिया वहां पे। <laughs> अब लेकिन हाँ, ये बड़ी बात है कि लाहौर में जाकर लाहौर की ज़मीन पर और पाकिस्तान को उस चीज़ की याद दिलाना जिसकी वजह से आज पूरी दुनिया खासकर India जो है वो उसको हमेशा कोट करता है और हम लोग कहते हैं कि नहीं भाई ये बहुत बड़ा आतंकवादी हमला हुआ था वहां से।
बिल्कुल ऐसा ही है। जी।
अच्छा, अब इस पर आ, मैंने देखा कि सोशल मीडिया पर थोड़ी बहुत सरगर्मी बढ़ी है, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया पर अभी ये बात मुझे दिखी नहीं कि आ, क्या इस वजह से कि जी इसमें हमारी बदनामी है या फिर इग्नोर कर रहे हैं?
मेरे ख्याल से इग्नोर भी कर रहे हैं और अगर आप पाकिस्तान के मीडिया की बात कर रहे हैं और टीवी चैनल्स की, तो ये तो पूरी तरह से कंट्रोल्ड होते हैं और ये परमिशन के बगैर इस तरह की चीज़ें नहीं दिखा सकते। तो वहाँ जो कुछ आ रहा है अगर थोड़ा बहुत जो मैंने नोटिस किया, तो वो यही आ रहा है कि उन्होंने कहा कि जो अ, टर्म्स हैं वो बेहतर करने चाहिए और जो अ, उन्होंने बात की कि ज़रा गर्म हवाएँ चल रही हैं और वो नहीं होना चाहिए, तपिश बढ़ गई है वगैरह-वगैरह। तो उस किस्म की बातें जो उन्होंने की हैं, वो दिखाई जा रही हैं। ज़ाहिर है कि ये वाला क्लिप जो कि सोशल मीडिया पर है, वो हमारे टीवी चैनल्स अगर दिखाएँगे, तो उनके टीवी लाइसेंस जो है वो कैंसल हो जाएगा और वो घर बैठ जाएँगे। तो ये चीज़ तो आपको पता ही है कि ये ये वाली लिबर्टी जो है या ये वाली आज़ादी जो है वो तो यूट्यूबर्स के पास है या फिर सोशल मीडिया पे है।
अच्छा, तो आ, आप जर्नलिस्ट हैं और जर्नलिस्टों का एक ग्रुप है, होता है, अक्सर हमारे यहाँ भी है, तो क्या उसमें जावेद अख्तर साहब का जो ये वाला हिस्सा है जो मेन स्ट्रीम मीडिया पर नहीं दिखाया जा रहा है या कोट नहीं किया जा रहा, मैंने न्यूज़ वेबसाइट्स भी देखी, कहीं पे इसका जिक्र नहीं आया है, बाकी चीजें हैं उनके बारे में क्या कहा कैसे कहा बाकी, लेकिन इस चीज का जिक्र नहीं। तो क्या ये जो ग्रुप होता है जिसमें नॉर्मली आपस में गपशप करते हैं, बातचीत करते हैं, सूचनाएं इधर से उधर आदान प्रदान की जाती हैं, तो उसमें कुछ चर्चा हुई है इसको लेके?
हुँ। बिल्कुल, व्हाट्सएप ग्रुप्स की अगर आप बात करें जो कि होते हैं कि मीडिया के लोग साथ होते हैं, कई ग्रुप्स होते हैं, पाकिस्तान में भी हैं। अ, उसमें बिल्कुल बात की जा रही है और जैसे कि होता है कि अगर कैमरा के सामने ना हो तो जो डरता है वो भी फिर सच बोल रहा होता है। तो अ, वहाँ पे भी सब लोग हँस रहे हैं और इसी तरह से बातें लेकिन कैमरा के सामने आपको हर जर्नलिस्ट बात करता हुआ भी नहीं दिखेगा। आज की ही मैं अगर आपको बात बताऊँ तो मैं एक टीवी चैनल पे गई थी India के और वहाँ पे जो थे वो हमारे यहाँ के कोई रिटायर्ड फ़ौजी आए हुए थे और अ अ, साथ एक जर्नलिस्ट और थे और एक पीटीआई के मेंबर थे कोई। तो जब उनकी जर्नलिस्ट से बात की उन्होंने यानी जो दूसरे जर्नलिस्ट गए थे मेरे अलावा, उनसे जब क्वेश्चन किया तो वो कहने लगे कि जी आपने तो यहाँ पे आर्मी के लोग बिठाए हैं क्योंकि दूसरी तरफ इंडियन साइड पे मेजर गौरव भी थे और दूसरे कई अ, जो थे वो थे वहाँ पे फ़ौजी। तो उन्होंने कहा जी इसमें तो बिल्कुल ही आप हम मिसफिट हैं, हमें क्यों बुला लिया? तो वहाँ से कहा भी गया कि जी India में इजाज़त है, India में जो है वो फ़ौजियों के आगे जो है वो सिविलियंस बात कर सकते हैं। लेकिन वो इतने डिस्टर्ब हुए वो साहब कि वो अपना बस यही कह-कह कर और वो चले गए शो छोड़कर।
अच्छा।
तो इसलिए इस किस्म की बात को एकदम सामने कर जो लोग नहीं कर पाते ना, वो भी व्हाट्सएप ग्रुप में बोल रहे होते हैं। ये इस वजह से मुझे लगा कि लोग वहां पे तो बात कर रहे होते हैं, लेकिन ज़ाहिर है कैमरा के सामने हर हर कोई ये नहीं मानेगा और ना ही इस बात को एक्सेप्ट किया जाएगा। जबकि आप जानते हैं कि हामिद मीर साहब का एक नाम है, सब लोग जानते हैं, और उन्होंने जो है वो अजमल कसाब वगैरह की भी जो है स्टोरी निकाली थी उसके पेरेंट्स की, उसके बाद उनके साथ क्या हुआ था वो भी सभी को पता है। इस वजह से भी थोड़ा सा लोग घबराते हैं, लेकिन टीवी चैनल्स पे तो बिल्कुल नहीं बताया जा रहा।
अच्छा, अ, अभी कुछ दिनों पहले मुझे याद है कि शेख रशीद साहब हैं, तो अ, उस समय शायद पीएम अ, इमरान खान ही थे और कोई कार्यक्रम चल रहा था, तो उसमें उन्होंने एक बयान दिया। बयान ये दिया कि जी कसाब का पता तो नवाज शरीफ ने बताया, इसका पॉलिटिसाइज कर दिया पूरा उन्होंने, नवाज शरीफ को बताया और इमरान खान मुस्कुराते हुए सुनते रहे।
हम्म।
देखिए, ये तो पॉलिटिक्स है, ठीक है, लेकिन पाकिस्तान की सरकार ने माना था कि हमलावर उनके यहाँ से गए थे, उनके यहाँ के बंदे थे, पाकिस्तानी बंदे थे।
हम्म।
उसके बाद क्या पाकिस्तान की जनता आज ये स्वीकार करती है या मेजोरिटी ऑफ जनता क्या सोचती है उस अटैक के बारे में कि जी उसमें पाकिस्तान का हाथ रहा हो?
देखिए, जो पब्लिक है वो तो यही सोचती है कि पाकिस्तान की ना तो वो एस्टेब्लिशमेंट को मतलब समझती है कि उसने किया है, ना ही गवर्नमेंट को समझती है। इनका मेजॉरिटी से अगर आप बात करेंगे तो उनको ये लगेगा कि जी जो ये तरह तरह के ग्रुप्स बने हुए हैं जो कि रिलीजियस भी हैं और कई तरह के, तो उनमें से किसी ने ये ये अटैक किया था या उनमें से कई लोग जो थे वो उसमें इन्वॉल्व थे। ये डायरेक्टली ये बात नहीं करते कि या कहते कि गवर्नमेंट इन्वॉल्व थी या फिर फौज इन्वॉल्व थी या एस्टेब्लिशमेंट, वो बात तो ऑब्वियसली नहीं की जाती। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि बहुत से जो इन्होंने जिहादी कैंप्स बनाए थे, अब वो जब पलट के इनसे कंट्रोल नहीं हो रहे तो वो इसी किस्म की एक्टिविटीज कर रहे हैं, और इस बात से तो इनकार नहीं किया जा सकता कि जो हुआ था मुंबई अटैक्स जो था उसमें तो साफ साफ सबको पता है कि क्या था। बाकी चीजों में चाहे हम मुकर भी जाएं, लेकिन इसमें तो बहुत मुश्किल काम है कि आप बिल्कुल जाकर और एकदम उस बात से हट जाना जो है वो पॉसिबल नहीं है।
अच्छा, जावेद साहब ने जिक्र तो किया, जावेद साहब ने ये बता दिया कि जी हमला तो यहीं से हुआ था। जो उन्होंने जो बात कही ना कि जी हमलावर तो उसमें से कई इधर-उधर घूम रहे हैं। अब इस बयान को इंडियन मीडिया ने तो चलाया ही चलाया है, इंटरनेशनल मीडिया की भी कवरेज होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसके बाद जो पाकिस्तान की छवि पर असर पड़ने वाला है, वो कितना खराब असर पड़ सकता है इंटरनेशनली?
देखिए, मेरा ख्याल है कि काफ़ी फ़र्क तो पड़ेगा, क्योंकि इस किस्म की स्टेटमेंट के बाद पाकिस्तान की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आया। या तो वो ये कहते ना कि जावेद अख्तर साहब ने गलत कहा, वो गलत बात करके गए हैं, किसी किस्म का रिएक्शन पाकिस्तान की गवर्नमेंट या एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आता, या जो पॉलिसी मेकर्स उनकी तरफ से कुछ आता, मीडिया पे कोई बात होती, कहा जाता कि जी इनको आइंदा आने नहीं देंगे, ये इस किस्म की बात करके गए हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, व्हाटएवर जो भी जैसे होता है अपने आप को एक तरह से बचाने के लिए, कोई भी बात नहीं की गई है, बिल्कुल खामोशी है हर तरफ से। इसका तो मतलब यही समझा जा रहा है कि ये इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है और इन्होंने इस बात के ऊपर कोई रिएक्शन नहीं किया है। लेकिन ऑब्वियसली पाकिस्तान इस वक्त जिस उसमें मुश्किल में फंसा हुआ है, चाहे वो इकोनॉमी को लेकर हो या कुछ भी, तो कमजोर तो हो गया है काफी। तो जिसको भी मौका लगेगा अब वो इस बात को लेके उंगली तो उठेगी। अब इस बात के लिए इनको सोचना चाहिए कि ये किस तरह से अपना बचाव करेंगे और किस तरह से अपने आप को डिफेंड करेंगे।
अच्छा, मैं आपके ट्वीट के नीचे ना कमेंट्स भी पढ़ रहा था कि किस तरह के लोगों के कमेंट्स आए हैं, तो India से भी कमेंट्स थे, पाकिस्तान से भी कई लोगों के कमेंट्स थे, कुछ अच्छे थे, कुछ उनमें से कमेंट्स अ, अ, मुझे दिखे कि जी एक ने तो कहा जी ये तो एंटी मुस्लिम है, एंटी पाकिस्तान है, अ, इसको बुलाया ही क्यों था यहाँ पे। तो क्या एक धड़ा जो है वो अभी भी ये समझता है कि अ, जावेद अख्तर को ऐसा नहीं करना चाहिए था क्योंकि वो मुसलमान हैं और पाकिस्तान के लोग भी मुसलमान हैं और सब हम भाई-भाई हैं, तो क्या इस वजह से नाराजगी ज्यादा बढ़ रही है अ, एक तबके में?
हम्म। देखिए बिल्कुल ये चीज़ तो हमेशा से यहाँ पर होती है कि अगर कोई India से आए और अगर वो मुसलमान भी है, चाहे सिर्फ कहने की हद तक ही मुसलमान हो, लेकिन ये कि बहरहाल मुसलमान हो तो वो अगर बात करेंगे कोई इस किस्म की तो यहाँ पर बड़ा रिएक्शन आएगा। जैसे आपने देखा होगा कि अफगानिस्तान वालों को हम कुछ नहीं कहते, वहां पर यही कहा जाता है जी वो भी मुसलमान है और हम भी हैं, तो हम रिलीजन को लेके चलते हैं, वही हम सेल करते हैं और वही हमारा बिजनेस है बेसिकली। तो ऑब्वियसली इस तरह की बातें भी की जा रही हैं और की जाएंगी मजीद कि जी जावेद अख्तर तो मुसलमान हैं और उनको इस तरह की बात नहीं करना चाहिए था। लेकिन मैंने खुद उनका इंटरव्यू पढ़ा था कहीं पे कुछ दिन पहले ही, वो कह रहे थे कि वो किसी भी रिलीजन को नहीं मानते। तो आ, मगर ये खैर उनकी अपनी चॉइस हो सकती है, हर एक को राइट है कुछ भी सोचने का, लेकिन वो नाम की वजह से जो है वो जो है ना पकड़े जाते हैं और फंस जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे तो ऑब्वियसली ये बात की जाएगी कि भाई देखो उन्होंने आके इस तरह की बात कर दी और मुसलमानों को ऐसे कह दिया, इतनी मतलब हमने उन्हें बुलाया, इतनी रिस्पेक्ट दी। अभी तो आगे आहिस्ता आहिस्ता करके और कहानियां निकलेंगी, अभी तो लाहौर से भी और कई जगह से कि उन्होंने और क्या बातें की। बहुत से लोग मुझे मैसेजेस कर रहे हैं कि जी पूरे फंक्शन की वीडियो मिल जाए तो दिएगा। मैंने कहा भाई मैं तो गई नहीं, बल्कि वो लाहौर में मेरे जो जर्नलिस्ट फ्रेंड्स हैं उनसे मैं लड़ रही थी कि मुझे बताया क्यों नहीं, मैं भी चली जाती। यहाँ से इस्लामाबाद से सिर्फ चार घंटे की ड्राइव है, तो मैंने कहा मैं पहुंच जाती लाहौर, तो मुझे पता ही नहीं था। मगर ये जरूर है कि वो आते रहते हैं, पहली बार नहीं है कि लाहौर आए, उनका लाहौर आना जाना रहता है और पहली बार अलबत्ता उन्होंने कोई इस किस्म की बात की है।
तो अ, अगली बार कितने चांसेस हैं उनके दोबारा बुलाने के जावेद अख्तर साहब को पाकिस्तान में?
आ, मेरे ख्याल में बुला तो लेंगे, कुछ दिनों के बाद भूल भाल जाएंगे लोग और बुला लेंगे, लेकिन उसके बाद ये होगा कि जिस तरह के इवेंट्स होते हैं तो उसमें कहा जाएगा कि जी कोई कैमरा लेके ना जाए या कोई मोबाइल से वीडियो नहीं बना सकता, इस किस्म की हो सकता है बात कोशिश की जाए, क्योंकि कई पार्टीज में यहाँ इस्लामाबाद में भी जब मैं जाती हूँ और कोई इस तरह के लोग हों जिनसे कि ये उम्मीद होती है, जाने-पहचाने भी हों, जिनके यानी फेमस हों और अ, कोई चांस हो के कुछ कह ना दें, तो वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा ख़्याल रखते हैं कि अ, मोबाइल इस्तेमाल ना हो या मोबाइल से वीडियो ना बनाई जाए, तो शायद उस तरह की कोई एहतियात की जाए। बाकी तो ऐसा नहीं है कि अब उनको कोई आने से मना कर देगा। 1 साल के बाद होगा ये फेस्टिवल तो देखते हैं दोबारा आते हैं कि नहीं।
चलिए ये तो चलिए अच्छी बात है। अच्छा एक और चलते-चलते अब ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आपका, चलते-चलते एक और सवाल पूछ लेता हूँ, अभी-अभी ध्यान आया मुझे।
हुँ।
जो वीडियो हमने देखा, जो उसमें सुना, तो जब उन्होंने ये बात कही तो अ, जो दर्शकों का शोर था, वो बड़ा चीयरफुल था, आपने भी सुना होगा। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि उन बेचारे दर्शकों के खिलाफ भी कहीं कोई अ, देशद्रोह और इस टाइप का कुछ मामला हो जाए, उनको पहचान की जाए कि कौन-कौन बोल रहा था, कौन-कौन हँस रहा था उनकी बातों पे?
नहीं, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होगा क्योंकि जहाँ वो बैठे थे और जिस तरह का क्राउड था, वो हमारे यहाँ की समझिए अपर क्लास थी। उसमें कोई ऐसा नहीं था कि वो लोअर मिडल क्लास से हो या ऐसे लोग हों जिन जो पकड़ में आते हैं। वो सब अरबपति, खरबपति बैठे हुए थे। वो हँस भी सकते हैं, वो बोल भी सकते हैं, तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि उन्हें कुछ भी होगा। क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि एक तरफ इकोनॉमी का क्या हाल है और लोग परेशान हैं, फ्लड पहले है, सब कुछ है और उसके बाद इस तरह के इवेंट्स भी साथ-साथ चल रहे हैं। तो ज़ाहिर है कि वो एक कहना चाहिए कुछ परसेंट लोग हैं जिनके पास पैसा है और वो ये सब कुछ कर रहे हैं। अब जो इवेंट था आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कोई ऐसा तो नहीं वहाँ पे कोई दाल-रोटी तो नहीं खाई जा रही थी और ना ही कोई बहुत सादा किस्म के लोग नज़र आ रहे थे आपको वहाँ पे अली ज़फ़र भी थे, उनकी फैमिली भी बैठी हुई थी उनके, बल्कि मैंने उनके ससुर वगैरह को भी देखा वहाँ पे। तो कई इस तरह के ज़ाहिर है सब लोग थे जो कि ब करोड़पति, अरबपति हमारे यहाँ कहलाते हैं। तो मेरा नहीं ख़्याल कि उनके ऊपर किसी किस्म का भी कोई एक्शन होगा, लेकिन ये अच्छी बात है कि उन्होंने उस बात को एक्सेप्ट किया और उसके अ, जवाब में हमें कोई ऐसी बात सुनने को नहीं मिली जिससे कि उनकी बात को रिजेक्ट किया जा रहा हो।
अ, चलिए अ, उम्मीद है कि दोबारा से जावेद अख्तर साहब को बुलाया जाए और ज़ाहिर-सी बात है जैसा कि आपने कहा कि अ, जितने भी एलीट क्लास है, जिसे हम कहते हैं रूलिंग एलीट, उनको ना तो 272 रुपए पेट्रोल लीटर का मिले उससे फ़र्क पड़ता है, ना 40-50 रुपए की रोटी मिले, ना अ, आटा चाहे कहीं भी चला जाए और प्याज़ चाहे हज़ार रुपए के पार चला जाए, उनको कोई फ़र्क पड़ता नहीं है।
हुँ।
ये बात बिल्कुल सही है।
बिल्कुल।
अ, थैंक यू आरज़ू जी कि आपने अ, मेरे लिए वक़्त निकाला और सारे इश्यूज़ पे सारे मेरे सवालों के जवाब जो हैं आपने बेबाकी से और सच्चाई से दिए।
हुँ।
Thank you.
Thank you so much. Thank you.